Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट टैक्सेशन। तो मैंने आपके साथ financial accounting and cost accounting के थियरी क्वेश्चंस ऑलरेडी शेयर किए हैं और अगर आप मुझे कमेंट्स करेंगे तो मैं आपको टैक्सेशन के भी कुछ क्वेश्चन शेयर कर लूँगा। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूले, because taxation बहुत सारे लोगों के मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि टैक्सेशन के ऊपर और वीडियोस आपको चाहिए। तो हमने सबसे पहली चीज़ डिस्कस कर ली है which is called as time of supply. तो हमने टाइम ऑफ सप्लाई के बारे में डिस्कशन कर लिया है, किस तरीके से आपको इसके रूल्स को फॉलो करना है। सेकेंड जो पार्ट था वो भी हमने डिस्कस कर लिया है which is called as place of supply. ठीक है, काफ़ी सिंपल पार्ट है एंड I hope कि आपको ये सारे सेशंस की वजह से अब बेनिफिट मिल रहा है और आपके सारे कंसेप्ट्स भी क्लियर हो रहे हैं। तीसरा जो पॉइंट है that we are going to discuss today, और ये आज हम डिस्कस करेंगे, इसके ऊपर भी पेपर में क्वेश्चंस आते हैं, that is called value of supply. तो Value of Supply में जो क्वेश्चन आपको पेपर में पूछा जाता है उसके ऊपर आपको क्या-क्या चीज़ों को ध्यान रखना है वो आज हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी सिंपल पार्ट है and that is called as value of supply. It's very very easy to solve, just try to understand कैसे पॉइंट्स आपको क्वेश्चन में दिए जाते हैं। हम कुछ पॉइंट को एग्जांपल लेके सॉल्व करेंगे। देखो, सबसे पहले आपको क्वेश्चन में ढूंढना है लिस्ट प्राइस को। आपको क्वेश्चन में क्या दिया जाएगा? क्वेश्चन में आपको दिया जाएगा लिस्ट प्राइस। अब ये लिस्ट प्राइस जो होता है ये एक तो आपको दिया जाएगा एक्सक्लूसिव ऑफ टैक्स या फिर ये आपको दिया जाएगा इंक्लूसिव ऑफ टैक्स। दोनों चीज़ें ध्यान रखना है। अगर आपको एक्सक्लूसिव ऑफ टैक्स दिया तो आप क्या करोगे, जो भी लिस्ट प्राइस दिया उसको आप डायरेक्टली लिख लोगे, और अगर आपको इंक्लूसिव ऑफ टैक्स दिया तो आपको डायरेक्टली लिखना नहीं है। उसका मतलब होता है it is been including tax. जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ, अगर आपको क्वेश्चन में फॉर एग्जांपल 1,88,800 ये आपको प्राइस दिया है और बोला गया है कि it is inclusive of tax and that is inclusive of GST 18%। ठीक है, मतलब ये वैल्यू जो है वो 18% इसमें इंक्लूडेड है। तो अभी बच्चे गलती किधर करते हैं, बच्चे क्या करते हैं, इसका 18% ढूंढते हैं और वो उसमें से माइनस कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है, इट इज़ रॉन्ग। इस वैल्यू में पहले से 18% जो है वो ऐड है। तो आपको करना क्या है, काफ़ी सिंपल, एक्चुअल वैल्यू अगर हम 100 लेंगे, 18% अगर जीएसटी ऐड करेंगे तो टोटल वैल्यू कितना आ जाएगा, 118। मतलब ये जो वैल्यू दिया है दैट इज 118। तो आपको करना क्या है, 118 की वैल्यू 1,88,800, तो 100 की वैल्यू कितना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा। And this we will be doing only if we have inclusive of tax in the question. अगर आपके क्वेश्चन में इंक्लूसिव नहीं है, एक्सक्लूसिव है, तो कोई भी ऐसा कैलकुलेशंस आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सीधा सिंपल वैल्यू जो दिया है क्वेश्चन में वो सीधा लिख देना है।
इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जितने भी आपके क्वेश्चन में एक्सपेंसेस दिए रहेंगे, एक्सपेंसेस आपको ऐड करने हैं, सारे के सारे एक्सपेंसेस आपको ऐड करते जाना है। लेकिन एक चीज़ याद रखना है कि CGST एंड SGST ये आपको नहीं लेना है। CGST एंड SGST जो है वो आपको नहीं लेना है, बाकी सारे एक्सपेंसेस लेते जाना है। जैसे कि एग्जांपल लेने के लिए हम ले सकते हैं, इंश्योरेंस का खर्चा रहेगा, फ्रेट चार्जेस रहेगा, पैकिंग एक्सपेंसेस रहेगा, डिजाइनिंग एक्सपेंसेस रहेगा, स्पेशल प्रिंटिंग रहेगा, ऐसे बहुत सारे हैं। तो बाय हार्ट मत करना, काफ़ी सिंपल रूल है। All the expenses which we will be having in the question, we will be adding all that except CGST, SGST, वो आपको कंसिडर जो है वो नहीं करना है, वो आपको ध्यान रखना है। फिर ये जो भी वैल्यू ऊपर आप लिखोगे उसमें ये जितनी भी वैल्यूज आप, अ, एक्सपेंसेस को ऐड करोगे, इस वैल्यू को हम बोलेंगे टोटल Value of Supply. तो इसको हम क्या कहेंगे, टोटल Value of Supply, एक आपको आंसर मिलेगा। फिर इस पे हम सीधा सिंपल जीएसटी कैलकुलेट करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन में बोला है आईजीएसटी कैलकुलेट करो तो आप आईजीएसटी कैलकुलेट कर लेना इस वैल्यू पे। और अगर आपको क्वेश्चन में बोला है कि सीजीएसटी और एसजीएसटी कैलकुलेट करो तो सिमिलरली आप सीजीएसटी और एसजीएसटी जो है वो 9% सीजीएसटी और 9% SGST total value of supply के ऊपर कैलकुलेट कर लेना। इतना सिंपल वैरायटी है, बट देन टू मुझे लगा कि आपके साथ ये चीज़ें शेयर करनी चाहिए कि टाइम ऑफ सप्लाई अगर पूछते हैं तो टाइम ऑफ सप्लाई तो पूरा डेट का खेल है, प्लेस ऑफ सप्लाई अगर पूछते हैं तो प्लेस ऑफ सप्लाई प्लेस के रिलेटेड रूल्स को अप्लाई करना है, वो भी मैंने वीडियो बनाया है ऑलरेडी, तो आपको सारे वीडियोस इस चैनल पे मिल जाएंगे। ये अगर प्रॉपरली भी देख के गए तो आपका जो रिवीजन है वो हो पाएगा और किस तरीके से क्वेश्चंस आपको मिल पाएंगे, वो भी मैंने उस वीडियोस में बताया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करें ताकि इन वीडियोस का बेनिफिट सभी लोगों को मिल पाए। और last minute revision का ऐप भी अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके ऐप डाउनलोड कर ले। काफ़ी सारे वीडियोस, काफ़ी सारे फ्री के कोर्सेज, काफ़ी सारे आपको चीज़ों वहाँ पे मिलते रहेगी, बिकॉज वहाँ पे मैं पीडीएफ जो है वो शेयर करते रहता हूँ। Thank you very much from this session. Next time मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।